Ansune Kisse के पलटते हुए पन्नों में चलते हैं उस दौर में जब एक शख्स को शराब की वजह से बॉलीवुड में मुकाम मिला था। कई लोगों को शराब की लत ने जहां बर्बाद कर दिया, वहीं इस आदत के कारण इन्होंने अपनी काम की अदाकारी के जरिए बॉलीवुड में कई सफल फिल्मों में काम किया है। ये ऐसे महान अभिनेता हैं जिन्होंने लगभग 250 से अधिक फिल्मों में काम किया था। वो अपनी अदाकारी के लिए जाने जाते थे। उनकी आंखों में एक जीवन चमक थी जो उनकी अदाकारी को और भी अधिक रोचक बनाती थी। उनकी कॉमेडी को लोग बेहद पसंद करते थे और वो फिल्मों में छोटे छोटे किरदारों के लिए भी जाने जाते थे। उन्होंने फिल्मों में अधिकतर नकली लोगों का रोल निभाया है। उनकी कॉमेडी बहुत ही नाटकीय और कुछ रंगीन होती थी। उनके रोल और उनकी दमदार अदाकारी आज भी लोगों के दिलों में है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं keshto mukherjee की, जो अपनी अदाकारी के जरिए कॉमेडी सीन में जान डाल देते थे। keshto mukherjee का असली नाम कृष्ण कमल मुखर्जी था। keshto mukherjee ने अपनी करियर की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यावन में फिल्म जादू में नाटक करके की। उन्होंने अपनी पहली फिल्म गृह प्रवेश में उन्नीस सौ तिरसठ में अभिनय किया। इसके बाद उन्होंने एक के बाद एक फिल्मों में अपनी अदाकारी दर्ज की। keshto mukherjee को अपनी कॉमिक और कारोबारी भूमिकाओं के लिए जाना जाता है। उन्हें अपने कॉमिक अंदाज के लिए भी अभिनेताओं में से एक बना दिया था। वे लोगों को अपनी अदाकारी से हंसा देते थे और दर्शकों के दिलों में उनकी यादें बना देते थे। keshto mukherjee की लोकप्रियता फिल्म मैं नागिन तू सपेरा के बाद से बढ़ी। उन्होंने फिल्म में भोजपुरी भाषा में गीत गाए और अपनी अदाकारी के माध्यम से अपने फैंस को मनोरंजन का भरपूर अनुभव दिलाया। keshto mukherjee ने अपनी अदाकारी के लिए फिल्मों में अलग-अलग भूमिकाओं को निभाया। उन्होंने अनेक फिल्मों में नेता का किरदार भी निभाया, जैसे कि Zanjeer, सफर, मेरे अपने आदि। वह अपनी अदाकारी से नहीं बल्कि अपने खास अंदाज से लोगों के दिलों में राज कर गए थे। उन्होंने अपनी कॉमिक अंदाज में अपनी ट्रेडमार्क बनाई। वे जाने माने अभिनेता थे, लेकिन उनकी अदाकारी अनोखी थी। उन्होंने कमल के फूल की तरह अपनी आंखों की झपकी और खास तरह से उठाए गए भौंकों से लोगों को हंसाया। इस तरह से उन्होंने भारतीय सिनेमा के इतिहास में अपनी अलग पहचान बनाई। लेकिन इनकी जिंदगी में एक पल वो भी आया जब इनकी कहानी अधूरी ही रह गई। तीन मार्च उन्नीस सौ चौरासी को keshto mukherjee के घर में आग लग गई। उन्होंने उस आग से बचने की कोशिश तो की, लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिल पाई। आग बहुत तेज थी और उन्हें जलने से बचाने के लिए लोगों ने जल्द से जल्द उन्हें अस्पताल ले गए, लेकिन उनकी स्थिति बहुत खराब और वो अस्पताल में बेहोश थे। कुछ देर बाद पता चला कि उनका देहांत हो गया। उन्होंने अपने तिरपन साल की उम्र में दुनिया को अलविदा कह दिया। वे अपने समय में बहुत ही लोकप्रिय थे और उनकी कॉमेडी आज भी यादगार है। वह एक ऐसे कलाकार थे जिन्होंने अपनी अदाकारी से लोगों को मुस्कुराते रखा। Ansune Kisse के इन पलटते हुए पन्नों में ऐसी और भी अनोखी दास्तां को सुनने के लिए अभी सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल Ansune Kisse को।